हेलो एवरीवन, जैसा कि आप सभी जानते हैं, हाल ही में महिला T20 वर्ल्ड कप जो कि यूएई में खेला गया, जिसमें कि फर्स्ट टाइम विजेता रही है न्यूजीलैंड साउथ अफ्रीका को हरा करके। तो आज के इस छोटे वीडियो के माध्यम से ICC women's T20 world cup से जितने भी फैक्ट्स बन सकते हैं ये हम डिस्कस करेंगे। जैसे कि आज ही के करंट अफेयर की क्लास में मैंने आप लोगों को बताया था एमसीक्यू फॉर्मेट में कि रिसेंटली T20 महिला वर्ल्ड कप जो T20 format में खेला गया, इसमें कि विजेता रही है न्यूजीलैंड। न्यूजीलैंड ने फाइनल में हराया है किसे? साउथ अफ्रीका को। अब इससे जो बनने वाले फैक्ट हैं कि ये मैच खेला कहाँ गया, ये मैच खेला गया है दुबई इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम में, जो कि दुबई में ही स्थित है। तो इसमें फाइनल में साउथ अफ्रीका को 32 रनों से हराया है न्यूजीलैंड ने और अपना T20 का पहला टाइटल अपने नाम कर लिया है। यदि मैं बात करूं मेंस कैटेगरी की या वुमेन्स कैटेगरी की, यानी कि पुरुषों की कैटेगरी में और महिलाओं की कैटेगरी में, दोनों में ही ये पहला खिताब है। ऐसा पहली बार है जब न्यूजीलैंड ने ये खिताब अपने नाम किया है। ये जो टूर्नामेंट चल रहा था ना, ये दुबई इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम और शारजाह क्रिकेट स्टेडियम में खेला गया, क्योंकि आपको मालूम है इस साल का जो महिलाओं का T20 वर्ल्ड कप है, होना तो था बांग्लादेश में, अक्टूबर के महीने में ही होना था, लेकिन बांग्लादेश में क्या माहौल रहा, रिजर्वेशन के कारण जनता में आक्रोश था, जनता ने बगावत करी, माहौल वहाँ का बिगड़ा, हिंसा का माहौल था, जिसके परिणाम स्वरूप वहाँ की जो प्राइम मिनिस्टर थी शेख हसीना, उन्हें अपने पद से इस्तीफा देना पड़ा और माहौल सही नहीं था, जिसके कारण ये T20 वर्ल्ड कप महिलाओं का शिफ्ट किया गया यूएई में। हालांकि 10 टीमों ने इसमें पार्टिसिपेट किया है, 10 टीमों के नाम याद रखने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ से यहाँ से कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट आप याद रख लें कि महिलाओं का जो T20 वर्ल्ड कप था, इसकी शुरुआत की गई थी 2009 में, 2009 में। और जब 2009 में ये खेला गया था ना, तब फर्स्ट टाइम ये खेला गया था इंग्लैंड में। इंग्लैंड में खेला गया और इंग्लैंड ही विजेता रही। तो जब शुरुआत हुई ना, तब इसमें केवल 8 टीमें पार्टिसिपेट करती थी और बाद में इसमें पार्टिसिपेट करने वाली जो टीमों की संख्या ये 10 हो गई थी 2014 में। एक और बात ध्यान देने वाली है कि 2009 में फर्स्ट एडिशन हुआ, सेकेंड एडिशन इसके जस्ट एक साल बाद हुआ, यानी कि 2010 में। और जब इसका सेकेंड एडिशन हुआ ना, इसी के बाद से ये हर 2 साल में खेला जाने लगा, यानी कि 2 साल का गैप होता है, जैसे कि 2012 में हुआ, फिर 14, 16, 18, 20, 23, कोरोना के कारण फिर ये 23 हुआ है ना, इसे आप 22 का मानिए, फिर 24, अब जो नेक्स्ट होगा ये 2026 में होगा। यहाँ पर क्या लिखा हुआ है देखिए, 2024 का बांग्लादेश और यूएई, नाम भले ही बांग्लादेश का मेंशन है, पूरी तरीके से ये आयोजित किया गया है यूएई में। न्यूजीलैंड जिसमें विजेता है, अब होगा 2 साल बाद यानी कि 2026 में, जो कि खेला जाएगा फिर से इंग्लैंड में। ठीक है, अब चलिए नवे क्रम का ICC women's T twenty world cup रहा। जितने फैक्ट्स बन सकते हैं एक स्लाइड में देखिए। अक्टूबर के महीने में तीन से बीस अक्टूबर तक आयोजित किया गया। एडिशन पूछा जाए तो नवा एडिशन है। न्यूजीलैंड का फर्स्ट टाइटल था साउथ अफ्रीका को हरा करके। Player of the series, player of the match दोनों इसमें न्यूजीलैंड की अमेलिया केर रही। सबसे ज्यादा रन बनाए हैं लोरा वोलवार्ट्स ने साउथ अफ्रीका से 223 रन, 223 रन। और न्यूजीलैंड की अमेलिया केर ने सबसे ज्यादा विकेट लिए हैं पूरे टूर्नामेंट में, कुल 15 विकेट। फर्स्ट एडिशन जैसे कि मैंने बताया इंग्लैंड ने होस्ट किया था, विजेता इंग्लैंड ही था। सबसे सफल टीम यदि इसकी देखी जाए ना तो ये ऑस्ट्रेलिया है, जिसने कि सबसे अधिक महिला T20 वर्ल्ड कप का खिताब अपने नाम किया है। आप काउंट कीजिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः टाइटल इसमें किसके नाम है? ऑस्ट्रेलिया के नाम। भारत ने अभी तक एक भी खिताब इसमें नहीं जीता है, ठीक है। अब इसमें स्लोगन रहा था वट एवर इट टेक्स। टीमों की संख्या है दस। विजेता टीम को इसमें 2.34 मिलियन मिला है, उपविजेता टीम को 1.17 मिलियन मिला है। सबसे ज़्यादा चौके, सबसे ज़्यादा छक्के ना भी याद रखें तो चलेगा, लेकिन यहाँ कंटेंट में सारी चीज़ें मैंने आप लोगों के लिए मेंशन कर दी है। ये तो महिलाओं का वर्ल्ड कप हो गया, इसमें जो 10 टीमों ने पार्टिसिपेट किया है, इसमें जो इसकी कैप्टन रही हैं ये सभी टीमों के मेंशन किया, लेकिन इसमें आप केवल साउथ अफ्रीका का याद रख लें क्योंकि रनर अप रही है, न्यूजीलैंड का याद रख लें क्योंकि विजेता रही है, और भारतीय टीम की कप्तान का नाम याद रखें हरमनप्रीत कौर। यहाँ से केवल तीन इंपॉर्टेंट नाम आपने याद रखने हैं। अब T20 वर्ल्ड कप का डिस्कशन आया है तो हम 29 जून को कैसे भूल सकते हैं, आपका रिविजन भी हो जाएगा। 29 जून को जो T20 वर्ल्ड कप का फाइनल रहा भारत और साउथ अफ्रीका के बीच में, जिसमें विजेता रहा है भारत। तो भारत ने T20 वर्ल्ड कप का खिताब अपने नाम किया साउथ अफ्रीका को हरा करके। इसके भी फैक्ट्स हम देख लेते हैं। जून के महीने में दो से उनतीस जून तक आयोजन किया गया, इसका भी नवा एडिशन था, खेला गया है वेस्ट इंडीज और अमेरिका में, और आईसीसी ही इसे रेगुलेट कराती है, चाहे महिलाओं की बात की जाए चाहे पुरुषों की। भारतीय कप्तान इसमें रोहित शर्मा, उपविजेता टीम साउथ अफ्रीका के एडम मार्करम रहे हैं। Player of the series, player of the tournament Jasprit Bumrah, man of the match Virat Kohli. इस पूरे टूर्नामेंट में सबसे ज्यादा रन अफगानिस्तान के रहमानुल्लाह गुरबाज ने लिया और सबसे ज्यादा विकेट भारत के अर्शदीप और अफगानिस्तान के फजलहक फारूकी ने लिया। यहाँ से दो इंपॉर्टेंट पॉइंट याद रखें। इस साल पुरुषों का भी वर्ल्ड कप हो गया T20 का, महिलाओं का भी हो गया। पुरुषों की कैटेगरी में भारत विजेता है, महिलाओं की कैटेगरी में न्यूजीलैंड विजेता है। अब जो नेक्स्ट होगा 2026 में होगा, दो साल बाद, तो जब महिलाओं का नेक्स्ट टाइम होगा 2026 में, तब इंग्लैंड होस्ट करेगी। जब पुरुषों का नेक्स्ट टाइम होगा 2026 में, तब भारत और श्रीलंका संयुक्त रूप से होस्ट करने जा रहे हैं। बात की जाए यदि आईसीसी की, तो आईसीसी का फॉर्मेशन ईयर 1909, दुबई में हेडक्वार्टर, ग्रेग बार्कले अध्यक्ष अभी तक हैं। अभी चल रहा है अक्टूबर, एक दिसंबर से आईसीसी के चेयरमैन होंगे जय शाह।
और जैसा कि मैंने बता दिया, महिला एशिया कप का आयोजन, अच्छा इस साल एशिया कप भी तो हुआ है महिलाओं का, आयोजन श्रीलंका में किया गया था। श्रीलंका के दाम्बुला में सभी मैचेस खेले गए, जिसमें कि श्रीलंका ने भारत को हराया था। आईसीसी हॉल ऑफ फेम में शामिल पहली भारतीय महिला क्रिकेटर डायना एल्डूजी हैं, लेकिन रिसेंटली नीतू डेविड को भी शामिल किया गया है। ICC player of the month अभी जो बीता हुआ महीना था सितंबर में, ये चुना गया श्रीलंका के कामिंडू मेंडिस और इंग्लैंड के टैमी ब्यूमोंट को। महिलाओं और पुरुषों का दोनों का T20 world cup discuss कर लिया है। बहुत ही छोटे टॉपिक में ये सारी चीज़ें हमने कवर करी है। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, और यदि पसंद आया है तो इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। और फ्री कंटेंट के लिए आप हमारा Kalyani Mam ऑफिशियल का ऐप डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है, जहां पर आपको सभी स्टडी मटेरियल, जो इंपॉर्टेंट वीडियोस के पीडीएफ होते हैं, मैराथन क्लास की पीडीएफ, सब कुछ वहीं पर शेयर की जाती है, तो उसे आप डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, चलिए, thank you so much, thank you.